साम की चाइ के साथ अगर कुछ मज़े दार खाने को भी लिए ना दो चली बनाते हैं कुछ अच्छा यहां पर मैंने लिया है को प्र-दर नमक और न इसके बाइम रेख ऐलेगी जोटी चमक्दम माच कर लेखे है ताकि जो आजवान का फ्लेवर है ना वो मैदा में बहुत ही अच्छे तरीके से आजाए यहां पर हाथ से मैने मसल लिया है थोड़े था और इसे मैदा में मिक्स कर लेंगे इसके बाद डालेंगे एक छोटी चमच कलोंजी यह इसे काला जीरा भी कहते हैं मग्रेल भी बोलते हैं वही है इसके बाद एक चमच कसूरी मेथी को भी हाथ से थोड़ा सा मसल लेना है और इसके बाद मैदा में मिक्स कर लेंगे मोहन के लिए डाल दी हमें यहां भी दो बड़ी चमच ओयल इससे जो हमारा नास्ता बन करके तयार होगा न अच्छा खस्ता बन करके तयार होगा इसके बाद मैदा और ओयल पांकी की मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है मोहन जब अच्छे से मैदा में मिक्स हो जाए त करके तयार कर लेना है जैसे हम रोटी के लिए डू बना करके तयार करते हैं और इसके बाद इसे हम कट कर लेंगे बड़े-बड़े पीस और लोई बना लेंगे यह बड़ी सी लोई बन करके तयार हो गई है अब इसमें थोड़ा सा सुखा मैदा लगा देंगे दोनों तरब से और फिर इसे हमें बेल लेना है बेलना हमको इसे बिलकुल पतला है जितना पतला आप इसे बेलेंगे उतनी यह बढ़िया हमारी यह ना इसे ही छोटी छोटी जो है मच्री बन करके तयार हो जाएंगी यह नमकीन मच्री चाय के साथ बहुत ही अच्छी लगती है और इन्हें आप श्टोर करके भी काफी दिनों तक रख सकते हैं या च्रवल में जा रहे हैं तो आप इन्हें बना सकते हैं बहुत ही अच्छी लगत कच्छी कर लेना है और यह तालना है तो मख्रियां जल जाएंगी और लो फ्लेम पे इन्हें अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने और यह उन्हारी खास्पा-कुर्गुरी मटवी बनकर तयार है तो मैं इनके साथ इंज्याय करने क्लिए चाय भी बनाकर के तयार कर ली है और मैं इनी चाय के साथ इंज्वाय करूंगे यह हमारी मठ्री बनकर तयार है रेस्पी अगर पसंद आती है तो प्लीज चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करना फ्रेंड्स यह गर्म गरम चाय के साथ मठ्री मैं तो इंज्वाइब करिए हैं आप भी इंज्वाइब करिए